हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ZONE TECH के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ZONE TECH DIGITAL में। तो लास्ट लेक्चर में हमने ऑटोमोबाइल व्हीकल के कंपोनेंट्स के बारे में ब्रीफ में डिस्कशन किया था कि कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, किसके क्या-क्या फंक्शनिंग होती है, और एक्चुअल में हमने किसी भी एक ऑटोमोबाइल व्हीकल की इमेज दिमाग में क्रिएट की थी कि एक्चुअल में कंपोनेंट क्या-क्या होते हैं। अगर मैं हमारे फर्स्ट लेक्चर के बारे में बात करूं कि हमारी कहानी अब तक कहां पहुंच चुकी है, तो हमारी कहानी में अब तक हमने क्या-क्या कर लिया है। अब तक हमने सबसे पहले कॉम-, सबसे पहले हमने ऑटोमोबाइल व्हीकल्स को समझा कि कौन-कौन सी डिफरेंट कैटेगरीज के व्हीकल आपको देखने को मिलते हैं इस दुनिया जहान में, और इंडिया में किस-किस तरीके से हम उनको क्लासिफाइड करते हैं, किस तरीके से हम उनको हैवी व्हीकल्स बोलते हैं, मीडियम व्हीकल्स बोलते हैं, लाइट व्हीकल्स बोलते हैं, किस तरीके से पैसेंजर कार की कैटेगरी होती है, उन सब के बारे में हमने बात की। फिर उसके बाद हमारी कहानी में हम एक्चुअल में एंटर कर गए किसी व्हीकल के अंदर, जिसके अंदर हमने कंपोनेंट्स के बारे में बात की। तो अब हम आज के लेक्चर में बात करने वाले हैं चेसिस और उसके लेआउट्स के बारे में, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है किसी भी ऑटोमोबाइल व्हीकल का। आज सारी कहानी इसके बारे में बात करेंगे और इससे हमारे लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन निकल कर आती है जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, उन सब के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिएगा कहानी स्टार्ट करते हैं। तो हमारी कहानी है किसके बारे में, layout of chassis and its alignment, कि चेसिस के लेआउट क्या होते हैं, पहले तो ये चेसिस ही क्या होता है, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिएगा, तो अगर मैं बात करता हूं चेसिस क्या होता है, तो आपने अपने जीवन काल में कुछ इस तरीके के स्ट्रक्चर जरूर देखी होगी, कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर जरूर देखी होगी। तो ये जो आपको जो फ्रेमिंग दिख रही है, ये जो पूरी आपकी जो फ्रेमिंग दिख रही है, यही होता है हमारे पास क्या, चेसिस। क्या होता है, चेसिस। अब ध्यान से सुनिएगा, पूरा लेक्चर स्टोरी की तरह, कहानी की तरह चलने वाला है, बस ध्यान से सुनते जाइएगा। और जो भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होगी हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो भी बताऊंगा कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाता है, ठीक है। चलिएगा, अभी तो केवल इंफॉर्मेशन को ध्यान से सुनिएगा। अगर मैं बात करता हूं किसके बारे में, अगर मैं बात करता हूं कंपोनेंट्स के बारे में कि सर ऑटोमोबाइल के कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, तो हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किए थे कि सर एक तो हमने बात की थी सुपर स्ट्रक्चर के बारे में, जो सबसे लास्ट में डिस्कस किया था सुपर स्ट्रक्चर के बारे में, जिसमें हमने बात की कि सर इसमें फ्रेम भी हो सकता है, फ्रेमलेस भी हो सकता है। तो एक्चुअल में ये सुपर स्टर, सुपर स्ट्रक्चर है क्या, इसको हम बॉडी भी बोल सकते हैं, ठीक है। दूसरा, इसके बाद हमने बात की थी किसके बारे में, हमने बात की थी सर हमने बात की थी पावर यूनिट के बारे में, पावर यूनिट के बारे में, और पावर यूनिट से पहले हमने बात की थी बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में, बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में, जिसको भी हमने आगे जाके फर्दर क्लासिफाइड किया था और जिनके बारे में थोड़ा-थोड़ा हमने इंफॉर्मेशन ली थी, जो किस-किस में कंसीडर किया था हमने, frame, suspension, suspension system, suspension system, उसके बाद हमने बात की एक्सल के बारे में और व्हील के बारे में, ठीक है। इसके बाद हमने बात की थी किसके बारे में, पावर यूनिट के बारे में, कि पावर यूनिट के बारे में यानी इंजन के बारे में। उसके बाद हमने बात की कि सर ये जो पावर यूनिट थी, जो पावर जनरेट हो गई है, उसको पहुंचाने का काम कौन करता है, ट्रांसमिशन सिस्टम। ट्रांसमिशन सिस्टम के बारे में इंफॉर्मेशन ली। ट्रांसमिशन सिस्टम के बाद हमने बात की किसके बारे में, कंट्रोल सिस्टम के बारे में। और कंट्रोल सिस्टम में भी हमने दो तरीके के कंट्रोल के बारे में बात की थी। एक था हमारा डायरेक्शन कंट्रोल, डायरेक्शन कंट्रोल जो कौन कर रहा था, हमारी स्टीयरिंग कर रही थी। दूसरा था हमारे पास ब्रेकिंग कंट्रोल, ब्रेकिंग कंट्रोल या जिसको हम बोलते हैं स्पीड कंट्रोल। क्या, डायरेक्शन कंट्रोल और स्पीड कंट्रोल। डायरेक्शन यानी दिशाओं का नियंत्रण और स्पीड यानी गति का नियंत्रण। ये कौन कर रहा है, हमारा ब्रेकिंग सिस्टम, ब्रेकिंग सिस्टम। और इसके बाद हमने बात की थी यहां पर ऑक्सिलरीज के बारे में, auxiliaries devices, auxiliary devices, headlight वगैरह जितनी भी होती हैं सब क्या है, ऑक्सिलरी डिवाइसेस, जो क्या होती है, ऑप्शनल होती है। जरूरी है तो लगवा लीजिए, नहीं मन है, नहीं इच्छा है तो आप, ऐसा नहीं है कि उनके बिना इंजन आपका यानी व्हीकल आपका चलेगा नहीं। तो ये क्या होती है, ऐच्छिक होती है, ऑप्शनल होती है। तो अब ध्यान से सुनिएगा। तो अगर मैं बात करता हूं कि कोई भी जो ऑटोमोबाइल व्हीकल होता है, कोई भी जो ऑटोमोबाइल जो व्हीकल होगा वो असल में दो कंपोनेंट से मिलकर बना होता है। कौन कौन से, किसकी बात कर रहा हूं, ऑटोमोबाइल व्हीकल, व्हीकल कौन कौन से, body plus chassis, body plus chassis. ध्यान से सुनिएगा, ये हमारा बॉडी वाला पोर्शन है, ये हमारा ऑक्सिलरी ऑप्शनल है। तो ये जो बाकी की जो यूनिट है, ये जो बाकी की जो यूनिट है, ये पूरा की पूरा क्या है, चेसिस का ही हिस्सा है, चेसिस।
क्या कहा मैंने? मैंने कहा कि पूरी जो ऑटोमोबाइल व्हीकल होता है वो दो कंपोनेंट से मिलकर बना होता है, बॉडी प्लस चेसिस। यानी अगर मैं चेसिस को डिफाइन नहीं किया है, मैंने अभी कोई डेफिनेशन नहीं दी है, तो मैंने बोला है कि ऑटोमोबाइल के ये जितने भी कंपोनेंट होते हैं ये असल में मिलकर बनाते हैं एक चेसिस को। तो अगर मैं चेसिस को डिफाइन करूं तो चेसिस क्या होता है? एक वो मेन स्ट्रक्चर होता है जिस पर ये सभी कंपोनेंट क्या होते हैं, ये सभी कंपोनेंट लगे हुए होते हैं या जिससे जुड़े हुए होते हैं या जिस पर माउंट होते हैं। क्या कहलाता है आपका? चेसिस कहलाता है। यानी एक बेस स्ट्रक्चर होता है जिस पर ये सभी कंपोनेंट आपके क्या होते हैं, लगे होते हैं। क्या कहलाता है? चेसिस कहलाता है। या फिर अगर मैं चेसिस को एक नॉर्मल डेफिनेशन में भी डिफाइन कर सकता हूं कि चेसिस क्या होता है, एक ऑटोमोबाइल व्हीकल ही होता है जिस पे कि क्या नहीं होती, बॉडी नहीं होती, बाकी का सारा की सारा सिस्टम क्या होता है, लगा होता है। ये आप यहां पर देख भी सकते हैं, ये आप यहां पर देख भी सकते हैं कि आपने जब भी इस तरीके की स्ट्रक्चर देखी होगी तो ये क्या कहलाता है आपका? चेसिस कहलाता है, जिस पर अलग-अलग कंपोनेंट को रखने के लिए अलग-अलग अरेंजमेंट होता है। तो ये पूरा जो बेस स्ट्रक्चर है, जो मेन स्ट्रक्चर है, वो क्या कहलाता है आपका? चेसिस कहलाता है। ठीक है, यहां पर ये आपका इंजन है, इंजन के बाद propeller shaft, trans gear box, transmission system, और यहां से चीजें पहुंचती हुई पावर ट्रांसमिट होती है व्हील्स के लिए। तो अभी के लिए चेसिस मतलब क्या होता है, एक मेन स्ट्रक्चर जिसपे कि सभी Mechanical कंपोनेंट क्या होते हैं, लगे हुए होते हैं। तो चलिएगा, अगर मैं बात करता हूं कि चेसिस क्या है, यह व्हील्ड व्हीकल का एक बेस फ्रेम होता है जिस पर जिस पर जिस पर सभी Mechanical यूनिट लगी होती है, जिस पर सभी Mechanical यूनिट क्या होती है, लगी होती है। ठीक है, अगर मैं इसको एक तरीके से और डिफाइन भी कर सकता हूं कि चेसिस को, चेसिस क्या होता है, एक बिना बॉडी का, बिना बॉडी का ऑटोमोबाइल व्हीकल ही है, जिसके ऊपर क्या नहीं है, कोई भी बॉडी नहीं है, व्हीकल ही है। ठीक है, तो इतनी कहानी हमारे समझ में आ चुकी है कि सर चेसिस क्या होता है। मेन जो क्वेश्चन बनता है वो बनता है सर इसके क्लासिफिकेशन को लेकर कि चेसिस कौन-कौन से तरीके के हो सकते हैं और कौन-कौन से तरीके में उनकी क्या-क्या स्पेसिफिकेशंस होती हैं, उन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो अगर मैं बात करता हूं तो ये मैंने यहां पर एक रफ डायग्राम भी बनाया हुआ है कि यहां पर ये आप देख सकते हैं कि ये क्या है हमारे पास, ये है हमारे पास बेसिक स्ट्रक्चर या चेसिस।
जिसके ऊपर आपने क्या लगा रखा है, यहां पर ये आपका है सस्पेंशन सिस्टम, सस्पेंशन सिस्टम, ये है सर हमारे पास एक्सल, और ये जो हमने व्हाइट से दर्शा रखे हैं ये क्या है, व्हील, और इसके बाद ये सारा की सारा क्या है, फ्रेम स्ट्रक्चर। अच्छा, हम नॉर्मली चेसिस और फ्रेम, चेसिस बोल दें या फ्रेम बोल दें, ऑलमोस्ट हम दोनों को ही क्या मानते हैं, सिमिलर की बात करते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं इनमें थोड़ा सा बेसिक डिफरेंस ये होता है कि चेसिस जो होता है वो इसकी मेन बॉडी होती है, जिस पर मेन स्ट्रक्चर होती है, जिस पर इंजन, ट्रांसमिशन सिस्टम, व्हील्स, ये सभी क्या होते हैं, माउंट होते हैं। लेकिन अगर मैं सिंपल एक फ्रेम की बात करूं तो अगर आप देखिएगा कि अगर आपको इंजन यहां पर रखना है तो ऐसा तो है नहीं कि आप हवा में ही रख देंगे यहां पर, ऐसा तो है नहीं यहां पर आपको गियर बॉक्स रखना है तो हवा में ही रख देंगे। तो इसको रखने के लिए एक आपको इस तरीके की सपोर्टिंग मेंबर, सपोर्टिंग मेंबर्स की क्या पड़ती है, जरूरत पड़ती है, जिनको हम बोलते हैं क्या, फ्रेम। क्या बोलते हैं, फ्रेम। दोनों में डिफरेंस समझ लीजिए कि चेसिस तो क्या है, मेन स्ट्रक्चर है जिस पर इन सभी को रखा जाता है। फ्रेम क्या है, इन सभी को रखने के लिए जो सपोर्टिंग मेंबर्स का यूज करते हैं वो क्या कहलाता है, आपका फ्रेम कहलाता है। ठीक है, तो आपके दिमाग में चीजें क्लियर होनी चाहिए। इन जनरल हम क्या बोल देते हैं, चेसिस फ्रेम। क्या बोल देते हैं, चेसिस फ्रेम। तो अगर आप इसको फ्रेम भी बोलेंगे तो भी कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो यहां पर ये आपका इंजन है, इंजन के बाद ये आपका गियर बॉक्स, इंजन के बाद ये आपका क्या है, यहां पर आपका, सॉरी ये गियर बॉक्स नहीं, यहां पर हम किसको रखेंगे, क्लच को रखेंगे। उसके बाद गियर बॉक्स, गियर बॉक्स से आपकी क्या है, ये प्रोपेलर शाफ्ट, प्रोपेलर शाफ्ट, और प्रोपेलर शाफ्ट के बाद ये आपका डिफरेंशियल जो क्या काम करेगा, इनको व्हील्स को टर्न कराने का काम करता है। और ये पूरा पूरा क्या है, ट्रांसमिशन सिस्टम इंजन, जो कि किसके ऊपर माउंटेड है, आपके चेसिस के ऊपर माउंटेड है। ठीक है, तो इतनी बात हमारे दिमाग में क्लियर हो चुकी है। चलिएगा, अब हम बात करते हैं कि सर ये जो आपने बना दिया, ये जो स्ट्रक्चर जो बन गया, इसका काम क्या है। चलिएगा, तो बात करते हैं चेसिस के काम के बारे में। तो सबसे पहला काम तो इसका यही है कि पूरे की पूरे व्हीकल का क्या कर रहा है, ये वेट को, लोड को ले रहा है। तो मतलब ये क्या करता है, व्हीकल के वेट को सपोर्ट करता है। सबसे ज्यादा लोड किस पर आएगा, चेसिस पर ही आने वाला है, क्योंकि सारे के सारे कंपोनेंट क्या है, इसी के ऊपर लगे हुए हैं। दूसरा कि जो पैसेंजर है वो भी जो बैठेंगे तो उनका जो लोड है, जो वेट है, उसको भी कौन सहन करता है, उनको भी कौन सपोर्ट करता है, चेसिस ही करता है। तीसरा अगर मैं बात करूं कि जब कोई भी व्हीकल रोड पर चलता है तो रोड की कंडीशन के अनुसार जो भी उस पर लोड लगने वाले हैं उनको भी सहन करने का काम, उनको भी पैसेंजर तक ना पहुंचे, उनका इफेक्ट पैसेंजर तक ना आए, उस स्ट्रेस को भी झेलने का काम कौन करता है? आपका चेसिस ही करता है। ठीक है, उस स्ट्रेस को भी कौन झेलता है? आपका चेसिस ही झेलता है। तो इसका मतलब यह है कि सर जब इसके ऊपर इतने ज्यादा लोड आ रहे हैं, इतने ज्यादा स्ट्रेस आ रहे हैं, तो इसके मटेरियल्स की जो प्रॉपर्टी होनी चाहिए वो भी बहुत अच्छी होनी चाहिए, मटेरियल की स्ट्रेंथ भी अच्छी होनी चाहिए, इलास्टिसिटी भी अच्छी होनी चाहिए, टफनेस भी अच्छी होनी चाहिए। तो जितनी भी Mechanical प्रॉपर्टीज हैं जो उनका यूज इन जिनका यूज इन चेसिस को बनाने में किया जाता है, उनकी प्रॉपर्टीज क्या होनी चाहिए? अच्छी Mechanical प्रॉपर्टीज अच्छी होनी चाहिए। चलिएगा और क्या काम करता है? और सर जब हम ब्रेक लगाते हैं तो हम देखते हैं कि सारा जो लोड है वो या तो एक साइड में शिफ्ट हो जाता है कुछ टाइम कुछ सेकंड के लिए, दूसरा या फिर जब हम जब हम एक्सीलरेट करते हैं तब भी हमें इस तरीके का लोड में अनबैलेंस देखने को मिलता है। तो ब्रेकिंग और एक्सीलरेशन की वजह से आने वाले स्ट्रेसेस को कौन डील करता है? अल्टीमेटली आना किस पर है? वेट चेसिस पर ही है। तो इन स्ट्रेसेस को भी क्या करता है ये? कोप अप करता है। और क्या करता है सर? ये व्हीकल्स को टर्न करने की टर्न करने की कैपेबिलिटी देता है। वो कैसे देता है? क्योंकि आपका स्टीयरिंग सिस्टम भी किससे ही माउंटेड होता है? आपका कंप्लीट आपके चेसिस से ही माउंटेड होता है। ठीक है, इसके अलावा रोड और पैसेंजर के बीच में आइसोलेशन देता है कि मतलब रोड पर जो भी कार्यक्रम हो रहा है और जितना भी कार्यक्रम का मतलब है, जितना भी लोड आ रहा है, लोड की वजह से स्ट्रेस आ रहा है, तो उसको झेलने का काम कौन करता है? ये चेसिस ही झेल जाता है और पैसेंजर तक पहुंचने का पैसेंजर तक पहुंचने नहीं देता। ठीक है, अब ये मत कहना कि सर सस्पेंशन सिस्टम का काम होता है, वो लगा किस पर होता है? आपके इसी इसी आपके चेसिस पर माउंट होता है। हम पहले ही बात कर चुके हैं, जितना भी बेसिक स्ट्रक्चर है सब कुछ किस पर माउंट होता है? चेसिस पर ही होता है। तो ये क्या करता है? रोड और पैसेंजर के बीच में आइसोलेशन का काम करता है। तो अभी तक की कहानी में हमने बात किए थे चेसिस के बारे में। तो सबसे पहले हमने चेसिस को समझा कि ये क्या है, एक बेसिक मेन स्ट्रक्चर है जिस पर सभी Mechanical यूनिट क्या होती हैं, लगी हुई होती हैं। उसके अलावा फिर हमने बात की किसके बारे में, इसके काम क्या-क्या होते हैं, इसके फंक्शन क्या है। और अब हम बात करेंगे कि सर इसको कितने भागों में क्लासिफाइड किया जाता है, जहां से आपके मेन क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं एग्जाम के अंदर। तो अगर मैं बात करता हूं कि सर चेसिस का जो वर्गीकरण होता है वो दो आधार पर किया जाता है। पहला है इंजन की लोकेशन, यानी इंजन की स्थिति के आधार पर कि इंजन आपका कहां पर स्थित है। इंजन की स्थिति के आधार पर कौन-कौन से होते हैं? इंजन की स्थिति के आधार पर आपको तीन तरीके के चेसिस आपको देखने को मिलते हैं। पहला होता है आपका कन्वेंशनल चेसिस, दूसरा होता है आपका सेमी फॉरवर्ड चेसिस, तीसरा होता है आपका फुल्ली फॉरवर्ड चेसिस। कौन-कौन से? कन्वेंशनल, semi forward, fully forward. ध्यान से सुनिएगा, एक ही बार में आपके दिमाग में क्लियर होगा तीनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो किसके बेसिस पर? इंजन की लोकेशन के आधार पर कि इंजन कहां रखा हुआ है, उसके बेसिस पर हमने इसको तीन भागों में बांटा। कौन कौन से? Conventional, semi forward, fully forward. ध्यान से देखिएगा, सपोज इसको ऐसे समझिएगा, तीन के बारे में बात कर रहा हूं मैं, तो तीनों में एक होता है सर हमारे पास ड्राइवर केबिन, दूसरा होता है इंजन कंपार्टमेंट, इंजन कंपार्टमेंट, ठीक है। हम जो यहां पर जो बात कर रहे हैं कि सर इंजन रखा कैसे है, तो उसकी जो लोकेशन है वो किसके आधार पर हम बात कर रहे हैं कि ड्राइवर जहां बैठा होता है उसके आधार पर, यानी ड्राइवर केबिन के आधार पर, ड्राइवर केबिन के रेस्पेक्ट में इंजन की लोकेशन क्या है उसके आधार पर ये कौन सा तीन भागों में डिवाइड किया गया है। पहला कन्वेंशनल, दूसरा सेमी फॉरवर्ड, तीसरा फॉरवर्ड। देखिएगा एक ही बार में आपके समझ में आएगा कहना क्या चाह रहा हूं। पहला सबसे पहले हम बात करेंगे कन्वेंशनल चेसिस के बारे में। किसके बारे में? कन्वेंशनल चेसिस के बारे में। तो ये कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर आपने अपने जीवन काल में दैनिक क्रियाओं में भी देखी होगी, इस तरीके का स्ट्रक्चर कि अगर, अगर जो इंजन है वो इस ड्राइवर केबिन के बाहर है, अगर इस ये जो इंजन की जो लोकेशन है वो इस ड्राइवर केबिन के बाहर है, तो इस तरीके की जो चेसिस होती है वो कौन सी कहलाती है आपकी? Conventional chassis. Conventional chassis. क्या बोला मैंने कि अगर, अगर कन्वेंशनल, इसको यहां पे लिख सकते हैं हम कि कन्वेंशनल चेसिस के अंदर, कन्वेंशनल चेसिस के अंदर के अंदर क्या होता है, इंजन ड्राइवर केबिन के, ड्राइवर केबिन के बाहर, बाहर लगा होता है, बाहर लगा होता है, तो वो क्या कहलाता है आपका? कन्वेंशनल चेसिस। क्या कहलाता है? Conventional chassis. यही इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, कन्वेंशनल चेसिस। इंजन कंपार्टमेंट जो होता है वो कहां होता है? आउटसाइड होता है ड्राइवर केबिन के, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा कि सर हमने इंजन को ड्राइवर केबिन के बाहर रख दिया तो इसके क्या तो फायदे हैं और क्या नुकसान है। अगर कायदे से देखो तो नुकसान थोड़े ज्यादा है, और लेकिन एक फायदा ऐसा है जिसकी वजह से इस तरीके के कॉम्बिनेशन मोस्टली देखने को मिलते हैं आपको।
तो अगर मैं नुकसान की बात करता हूं तो ध्यान से देखिएगा हो क्या रहा है। जब इंजन आपका बाहर रखा हुआ है तब ये जो ड्राइवर है जो इस केबिन के अंदर बैठा हुआ है, इसको ये वाला जो स्पेस है, जो ग्राउंड का ये वाला जो स्पेस है, वो क्या नहीं होगा, दिखाई नहीं देगा। तो इसको खुद ही अपना जजमेंट के अनुसार देखना पड़ता है कि यहां पर क्या कोई भी ऑब्जेक्ट है या नहीं है। तो इसको बोला जाता है, ये इस वाले हिस्से के नीचे का हिस्सा इस ड्राइवर को डायरेक्ट दिखाई नहीं देता है। तो इसकी वजह से अगर मैं बात करूं तो कन्वेंशनल चेसिस में क्या हो गया कि जो दिखाई नहीं दे रहा, यानी ड्राइवर की जो विजिबिलिटी है क्या हो गई, कम हो गई। ड्राइवर की विजिबिलिटी क्या हो गई, कम हो गई। दूसरा अगर मैं बात करूंगा कि ड्राइवर की विजिबिलिटी कम हो गई तो इस ये जो विजिबिलिटी जो हमें दिखाई नहीं दे रही, इस एरिया को बोला जाता है ब्लाइंड स्पॉट। क्या बोलते हैं, ब्लाइंड स्पॉट। तो मतलब इसके केस में ब्लाइंड स्पॉट ज्यादा बनता है। दूसरा, ड्राइवर की विजिबिलिटी कम हो जाती है। तीसरा पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो इस इंजन के ऊपर यानी जो बोनट के ऊपर का जो हिस्सा है इसका कोई भी यूज नहीं होता, कोई भी यूज नहीं होता। अगर कोई भी यूज नहीं होता है तो मतलब क्या है, इस स्पेस का कोई भी यूज नहीं होता, ना ही हम इस पर सामान रख सकते हैं और ना ही किसी पैसेंजर को भी बिठा सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर क्या होगा, इस बोनट के ऊपर के हिस्से का कोई भी यूज नहीं होता है। तो ये तो सर इसके रहते हैं क्या नुकसान। अगर मैं फायदे की बात करूं तो सपोज इन केस भगवान ना करे कि अगर इसका एक्सीडेंट होता है, किसी से इंपैक्ट हो जाता है, कोलिजन हो जाती है, तो उस केस में जितना भी जितना भी नुकसान होना होगा वो किसका हो जाएगा, इस आगे वाले पोर्शन का यानी इंजन का हो लेगा। आपका जो मेन जो चालक है, जो ड्राइवर है, वो क्या रहेगा आपका, बिल्कुल सेफ रहने वाला है। आपका जो ड्राइवर है वो क्या रहने वाला है, बिल्कुल सेफ रहने वाला है। तो ये इसका सबसे बड़ा क्या है, बेनिफिट है। तो अगर मैं बात करता हूं कन्वेंशनल चेसिस के अंदर, तो कन्वेंशनल चेसिस के अंदर क्या क्या हो गया कि सर एक तो विजिबिलिटी कम होती है, विजी ड्राइवर के लिए, ड्राइवर के लिए विजिबिलिटी कम होती है। दूसरे पॉइंट की बात करें, ब्लाइंड स्पॉट ज्यादा बनता है। ब्लाइंड स्पॉट का मतलब है इंजन की वजह से जो बाहर निकला हुआ है उसकी वजह से वो हिस्सा जो दिखाई नहीं दे रहा किसको, ड्राइवर को। ठीक है, थर्ड पॉइंट क्या होता है, थर्ड पॉइंट जो लगेज स्पेस यानी इंजन के इंजन के ऊपर के ऊपर के स्पेस का स्पेस का प्रॉपर यूज नहीं होता, प्रॉपर यूज नहीं होता। और अगर बात करें अच्छे पॉइंट की तो इंपैक्ट के दौरान इंपैक्ट के दौरान ड्राइवर को मैक्सिमम सिक्योरिटी रहती है, मैक्सिमम सिक्योरिटी रहती है, मैक्सिमम सिक्योरिटी या मैक्सिमम सुरक्षा रहती है, सिक्योरिटी रहती है। अगर मैं एग्जांपल की बात करूं तो ऐसे आपने इंजन, ऐसे आपने चेसिस आपने देखे होंगे ऐसे व्हीकल्स में, तो यहां पर ये क्या है आपका कन्वेंशनल चेसिस, ऐसा कॉम्बिनेशन क्या है कन्वेंशनल चेसिस, ठीक है। जितने भी कार्स वगैरह में आप देखते हो इस तरीके के जो चेसिस मिलते हैं उनको क्या बोला जाता है, कन्वेंशनल चेसिस। चलिएगा, इसके बाद दूसरा हम बात करेंगे किसके बारे में, सेमी फॉरवर्ड चेसिस के बारे में। इस इंग्लिश में मत जाइएगा, ध्यान से देखिए, सेमी फॉरवर्ड चेसिस। अब सेमी फॉरवर्ड चेसिस में देखो होगा क्या कि जो पहले वाले केस में जो इंजन जो था वो इस ड्राइवर केबिन से कहां था, कंप्लीटली बाहर था। अब सेमी का मतलब हो गया आधा, तो मतलब अब इंजन को आधा हिस्सा किसमें ले लिया हमने, ड्राइवर केबिन के अंदर ले लिया, ठीक है। तो यहां पर लिख सकते हैं कि सेमी फॉरवर्ड चेसिस में, सेमी फॉरवर्ड चेसिस में चेसिस में इंजन इंजन का कुछ पोर्शन, और बात करें तो 50% जो पोर्शन है ड्राइवर केबिन के अंदर होता है, ड्राइवर केबिन के अंदर होता है, ड्राइवर केबिन के क्या होगा, अंदर होता है। तो इससे क्या फायदा हुआ, इससे फायदा सर ये हो गया हमको कि जो पहले जो इतना ज्यादा जो ब्लाइंड स्पॉट बन रहा था, ब्लाइंड स्पॉट तो अभी भी बनेगा लेकिन पहले वाले के केस से कम बनेगा। तो मतलब पहले वाले केस की तुलना में ड्राइवर की विजिबिलिटी इंप्रूव होती है। दूसरा, ब्लाइंड स्पॉट पहले वाले केस की तुलना में कम बनता है। तीसरा अगर मैं पॉइंट की बात करूं कि सेफ्टी भी यहां पे होती है ड्राइवर की, लेकिन पहले के मुकाबले कम रहती है। चौथा अगर पॉइंट मैं बात करूं कि यहां पर जितना पोर्शन आपने यहां से कम किया है उस पोर्शन का आप यूज इस पूरी लेंथ को बढ़ाकर सामान को रखने में यानी एक्स्ट्रा स्पेस को रखने में कर सकते हैं, ठीक है, कर सकते हैं। तो यहां पर अगर मैं बात करूं कि यहां पर क्या क्या पॉइंट हो गए हमारे पास कि सेमी फॉरवर्ड के अंदर सेमी फॉरवर्ड के अंदर ड्राइवर की विजिबिलिटी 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 बढ़ती है, विजिबिलिटी बढ़ती है और ब्लाइंड स्पॉट कम होता है, कम होता है। किसके कंपैरिजन में? कन्वेंशनल के कंपैरिजन की बात हो रही है, ठीक है। दूसरा, अब जब ऐसा हो गया कि विजिबिलिटी तो बढ़ रही है और ब्लाइंड स्पॉट क्या हो गया, कम हो गया, और इसके अलावा हमको क्या देखने को मिलेगा, एक्स्ट्रा लगेज, यानी सामान को रखने का हमारे पास क्या मिल जाता है, लगेज, एक्स्ट्रा सामान ही लिख लो, एक्स्ट्रा सामान को, को रखने का, का स्पेस मिलता है, मिलता है, ठीक है। यहां पर इतनी बात दिमाग में क्लियर हो चुकी है। अगर मैं बात करता हूं एक और पॉइंट के बारे में, वो सेम ही है कि यहां पर सेफ्टी, ड्राइवर को सेफ्टी मिलती है, ड्राइवर को सेफ्टी मिलती है, लेकिन उसके कंपैरिजन में, पहले वाले के कंपैरिजन में क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो इतनी बात हमारे दिमाग में क्लियर हो चुकी है कि अगर engine compartment completely driver cabin के बाहर है तो वो कहलाएगा आपका कन्वेंशनल चेसिस, और अगर कुछ पोर्शन यानी कुछ हिस्सा 50% हिस्सा ड्राइवर केबिन के अंदर है तो वो कहलाएगा आपका सेमी फॉरवर्ड चेसिस। चलिएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरीके के आपने देखे होंगे टाटा के जो ट्रक होते हैं वहां पर ये कौन से हैं आपके semi forward chassis, semi forward chassis. Blind spot यहां पर भी है, लेकिन एज कंपैरेटिवली क्या होता है, कम होता है, ठीक है। ये इतना हिस्सा, इसके नीचे का हिस्सा ड्राइवर को दिखाई नहीं देता, तो ये कहलाते हैं आपके सेमी फॉरवर्ड चेसिस। चलिएगा, इसके बाद आपको नाम से ही पता चल रहा होगा fully forward chassis, fully forward chassis, तो आपको फोटो से ही पता चल रहा होगा कि, और आपके दिमाग में इमेज बन चुकी होगी कि इसके अंदर क्या होने वाला है। इसके अंदर जो इंजन है वो कंप्लीटली ड्राइवर केबिन के अंदर आ जाएगा। ड्राइवर केबिन के अंदर आने का मतलब नहीं, ऐसा नहीं है कि उसके जस्ट बगल में आ जाएगा, मतलब यह है कि यहां पर जो ड्राइविंग की जो सीट होती है वो क्या होती है, बिल्कुल ऊपर होती है, किसके, फ्रंट एक्सल के ऊपर होती है, ठीक है। ड्राइविंग की जो सीट होती है फ्रंट एक्सल के ऊपर होती है, तो मतलब यहां पर हम लिख सकते हैं कि फुल्ली फॉरवर्ड चेसिस में, फुल्ली फॉरवर्ड चेसिस में, फुली फॉरवर्ड चेसिस में ड्राइविंग चेसिस में इंजन ड्राइवर केबिन के ड्राइवर केबिन के अंदर ही होता है। मतलब ड्राइवर की सीट ड्राइवर की सीट फ्रंट एक्सल के ऊपर ही होती है, फ्रंट एक्सल के ऊपर ही होती है। अगर भाई साहब ऐसा हो गया, इंजन अंदर आ गया, तो इसके बेनिफिट आपको क्या-क्या देखने को मिलेंगे? सर सबसे बड़ा बेनिफिट तो ये है, जो हम इतनी देर से हल्ला मचा रहे थे कि दिखाई नहीं दे रहा, जो ब्लाइंड स्पॉट है वो क्या होगा, मिनिमम हो जाएगा, मिनिमम होगा या ऑलमोस्ट खत्म होगा। तो मतलब जो ड्राइवर होगा उसको साफ-साफ दिखना स्टार्ट हो जाएगा कि ग्राउंड लेवल तक भी क्या चीजें चल रही हैं। तो मतलब ये जो स्पेस जो नहीं मिल रहा था वो हमें क्या होने लग गया, दिखने लग गया। ब्लाइंड स्पॉट मिनिमम होगा तो ड्राइवर की विजिबिलिटी बढ़ जाएगी, ड्राइवर की विजिबिलिटी बढ़ेगी। और अगर मैं बात करता हूं ड्राइवर की विजिबिलिटी बढ़ जाती है तो इसके अलावा क्या होगा, अब जब इंजन कंपार्टमेंट वाला जो हिस्सा आना चाहिए था, जैसे कि जो पहले आ रहा था अब नहीं है, तो मतलब जितना स्पेस जो आगे आ रहा था उसको आप पीछे यूज कर सकते हो और अल्टीमेटली आपको जो सामान आपको जो रखना है उसके लिए आपका जो स्पेस है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। वो क्या होगा, बढ़ जाएगा। यानी जो एक्स्ट्रा सामान रखने के लिए स्पेस बढ़ जाएगा। एक्स्ट्रा सामान रखने के लिए रखने के लिए स्पेस बढ़ जाता है। स्पेस ये अलग से नहीं आ रहा है, मतलब अगर आप सेम लेंथ ही लेके चल रहे हो जैसे कि पहले था उसके केस की बात हो रही है, ठीक है। तो एक्स्ट्रा सामान रखने के लिए क्या हो गया, स्पेस बढ़ गया। यही सब कुछ इंग्लिश में लिखा हुआ है कि फॉरवर्ड चेसिस इंजन में क्या होता है, पोर्शन इनसाइड आ जाता है किसके, ड्राइवर केबिन के। और आपने अपने जीवन में इस तरीके के फोटो जरूर देखे होंगे। इस तरीके के जो ट्रक होते हैं वो कौन से होते हैं, fully forward chassis, fully forward chassis, fully forward chassis. यहां पर आप देख सकते हो कि जो इंजन है वो उस ड्राइवर केबिन के अंदर ही है, अंदर से मतलब जो इंजन के ऊपर ही क्या है, ड्राइवर की सीट होती है। तो अगर मैं यहां पर बात करता हूं, अच्छा एक पॉइंट आप देखें तो यहां पर क्या होगा, यहां पर फुल्ली फॉरवर्ड के केस में हमने इनके बारे में तो बात कर ली कि सर ब्लाइंड स्पॉट कम हो गया, दिखना ज्यादा चालू हो गया, मतलब ग्राउंड तक इसको दिख रहा है। लेकिन अगर मैं सेफ्टी की बात करूं कि ड्राइवर की सेफ्टी, ड्राइवर की सेफ्टी सबसे कम होती है, सबसे कम होती है, क्योंकि अगर कहीं इस पर कृपा हुई और ये ठुक गया तो यहां पर जो सबसे ज्यादा इंपैक्ट आएगा वो डायरेक्ट ड्राइवर को भी क्या कर सकता है, चोटिल कर सकता है। तो ठीक है, इतनी बात क्लियर हो चुकी है। तो हमारे दिमाग में अभी तक हमने जो बात की है वो चेसिस का क्लासिफिकेशन किया है, किसके आधार पर कि इंजन आपका ड्राइवर केबिन के कंपैरिजन में कहां पर रखा हुआ है। तो उसके आधार पर हमने तीन चीजों के बारे में बात की, conventional chassis, semi forward chassis and fully forward chassis. ठीक है, कि कौन से इंजन की लोकेशन की वजह से क्या होगा, कहां नहीं होगा, विजिबिलिटी कब कम होगी, कब ज्यादा होगी, और ड्राइवर की सेफ्टी इंपॉर्टेंट होगी कि किस केस में ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी। तो ये आपको दिमाग में क्लियर होना चाहिए। इनकी डेफिनेशन ही अपने आप में क्वेश्चन है, क्योंकि यहां से आपको कोई भी न्यूमेरिकल नहीं आने वाला है एग्जाम के अंदर, आपको केवल इंफॉर्मेशन बेसिस आपको कुछ छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछे जाने हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि सेमी फॉरवर्ड चेसिस क्या है या फुली फॉरवर्ड चेसिस क्या है। तो अगर मैं एज ए क्वेश्चन की तरह बात करूं तो इनमें से कौन से केस के अंदर, कौन से चेसिस के अंदर ड्राइवर की जो इंजन जो होता है वो ड्राइवर केबिन के बाहर रखा होता है। ऑप्शन आपको दे देगा conventional chassis, semi forward chassis, forward chassis and none of this. तो आंसर क्या होगा, सेमी फॉरवर्ड, सॉरी आपका कन्वेंशनल चेसिस। तो इस तरीके से यहां से क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। तो चलिएगा अब हम आगे चलते हैं दूसरे बेसिस पर। तो सेकंड है हमारा on the basis of layout, यानी लेआउट के आधार पर। एक हमने बात की कि इंजन की लोकेशन के आधार पर कि इंजन कहां पर रखा हुआ है ड्राइवर केबिन की तुलना में। दूसरा हम बात करेंगे किसके आधार पर, लेआउट के आधार पर। लेआउट का मतलब है, और हम बात करें इसको हम कैसे बोल सकते हैं कि इंजन के साथ जो इंजन जो पावर जनरेट कर रहा है वो पावर फ्रंट एक्सल को जा रही है या रियर एक्सल को जा रही है या सभी व्हील्स को जा रही है, उसके आधार पर भी क्या होगा, चेसिस की डिजाइन अलग अलग होगी। उसके आधार पर चेसिस की डिजाइन क्या होगी, अलग अलग होगी। ये इनके बारे में कुछ हमने के फ्रंट एक्सल क्या है, रियर एक्सल क्या है, हमने लास्ट क्लास में भी बेसिक इंफॉर्मेशन कंप्लीटली देखी थी। ठीक है, तो on the basis of chassis layout, इस आधार पर हम चार तरीके से जनरली बात करते हैं कि पहला है इंजन आपका फ्रंट इंजन है, इंजन आपका फ्रंट साइड है और रियर व्हील ड्राइव है, यानी जो पावर है वो पीछे वाले पहियों को दी जा रही है, जिसको हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं, एफ ई आर डी। क्या बोलते हैं, F E R D, front engine rear wheel drive, front engine rear wheel drive chassis. ठीक है, क्या बोलेंगे इसको? Front engine rear wheel drive chassis. Engine आगे है और जो पावर है वो पीछे वाले व्हील्स को दी जा रही है। दूसरा बात करेंगे front engine front wheel drive, front engine front wheel drive यानी एफ ई एफ डी। जो पावर है, जो सॉरी इंजन है वो भी आगे रखा हुआ है और जो पावर है वो भी किसको, आगे वाले पहियों को दी जा रही है। तो यहां पर एक एक लाइन में हम लिख भी सकते हैं कि इंजन आगे है और पावर, पावर रियर व्हील्स को, रियर व्हील्स को दी जा रही है, दी जा रही है। दूसरा अगर मैं बात करता हूं कि front engine front wheel drive, तो इसका मतलब है इंजन आपका आगे है, इंजन आगे है और पावर भी, पावर भी फ्रंट व्हील को दी जा रही है, फ्रंट व्हील्स को दी जा रही है, फ्रंट व्हील्स को दी जा रही है। इसके अलावा थर्ड बात करेंगे rear engine rear, rear engine rear wheel drive, R E R D. ये शॉर्ट फॉर्म भी आपको याद रखनी है, R E R D, rear engine rear wheel drive. Engine भी आपका पीछे रखा हुआ है और जो पावर भी है वो किसको दी जा रही है, पीछे वाले व्हील्स को ही दी जा रही है। चौथा है आपका all wheel drive. All wheel drive मतलब पावर जो है, पावर सभी व्हील्स को दी जा रही है, जिसको बोला जाता है एफ डब्ल्यू डी यानी फोर व्हील ड्राइव। जब हम ड्राइव पढ़ेंगे उनके, इनके बारे में और डिटेल में भी जानेंगे। तो यहां पर एक किसकी बात हो रही है, ये चेसिस के लेआउट की बात हो रही है कि चेसिस का जो लेआउट होता है, चेसिस का जो व्हील, जो ऑटोमोबाइल का जो चेसिस होता है वो इस आधार पर भी क्या होता है, क्लासिफाइड होता है कि इंजन कहां पे है और उसके साथ, और उसके साथ जो पावर है वो कौन से व्हील्स को दी जा रही है। तो चलिएगा एक एक करके कुछ कुछ इंफॉर्मेशन देखते हैं इनके बारे में। तो पहला है हमारे पास कौन सा, front engine rear wheel drive chassis layout. इसको हम क्या बोलते हैं, F E R D, F E R D, front engine rear wheel drive chassis layout. देखिएगा इतना तो हमारे बात समझ में आई चुकी है और मैंने बताया भी आपको कि इंजन हमारा क्या है, फ्रंट साइड में रखा हुआ है और जो पावर है वो रियर व्हील्स के पास पहुंच रही है। तो लेकिन इंजन को आगे रखने के क्या बेनिफिट हमको देखने को मिलते हैं एज कंपेरेटिवली जब हम rear engine rear wheel drive या rear engine front wheel drive या mid engine फ्रंट व्हील ड्राइव और रियर व्हील ड्राइव पर जाते हैं। कि अगर इंजन को हम आगे रखते हैं तो हमें क्या-क्या देखने को मिलता है कि इंजन और पैसेंजर का जो वेट होता है वो उसका ऑप्टिमम क्या होता है, यूज होता है, बैलेंस सही होता है। कैसे बैलेंस सही होने का मतलब है कि अगर मैं बात करता हूं, यहां पर देखिएगा कि यहां पर एक प्रॉपर प्रॉपर आपके चेसिस पर क्या देखने को मिलती है, जब इंजन आपका आगे रहता है और जो आपके यहां पर आपके अल्टीमेटली जब बॉडी आएगी तो यहां पर आपका क्या रहेगा, ये पैसेंजर कंपार्टमेंट रहने वाला है पूरा। तो यहां पर पैसेंजर का वेट आने वाला है, यहां पर इंजन का वेट आ रहा है, तो इनका एक प्रॉपर बैलेंसिंग इस चेसिस की क्या रहती है, सही रहती है। किसके कंपैरिजन में, जब हम इसको, इस इंजन को या तो बैक साइड रखें या मिड में रखें तो उसके कंपैरिजन में बैलेंसिंग कंपैरेटिवली क्या रहती है, अच्छी रहती है। किस किस की, पैसेंजर और इंजन के वेट की। दूसरा अगर मैं बात करता हूं कि अगर इंजन अगर आगे रखा हुआ है और पावर को ट्रांसमिट कर रहा है तो क्या होगा, नेचुरली, नेचुरली क्या होगा, नेचुरली उसकी कूलिंग अच्छी होगी। किसकी वजह से, प्रॉपर एयर, किसकी वजह से, एयर के बिलो होने की, एयर के बहने की वजह से उसकी इंजन की प्रॉपर क्या होगी और इफेक्टिव कूलिंग होगी। अगर तीसरा पॉइंट अगर मैं बात करता हूं, अगर इंजन आगे है और ड्राइवर जब गियर शिफ्ट कर रहा है उस ड्यूरेशन में जो भी चेंज हो रहा होगा, यानी जो भी नॉइज हो रही होगी, उत्पन्न ध्वनि उत्पन्न हो रही होगी, उसको कौन सुन सकता है, ड्राइवर एक्सपीरियंस कर सकता है कि क्या इसमें वेरिएशन आ रहा है। किसके कंपैरिजन में, जब इंजन आपका पीछे रखा हुआ है उसके कंपैरिजन में ड्राइवर को, ड्राइवर को यहां पर इजीली नॉइज सुनाई दे जाती है, फील कर सकता है कि एक्चुअल में गियर शिफ्ट हुआ है या क्या चेंजेस आ रहे हैं। तीसरा अगर बात करें इससे, इससे फायदा क्या है, इससे according to, according to situation driver जज कर सकता है। अच्छा, अगर इंजन आपका पीछे की साइड रखा हुआ हो तो वो नॉइज जो होगी ड्यूरिंग द गियर शिफ्टिंग वो किसको सुनाई देने वाली है, वो देने वाली है साहब आपके यात्रियों को, यानी पैसेंजर्स को सुनाई देने वाली है, जो कि अल्टीमेटली क्या क्रिएट करेगी, डिस्कम्फर्ट, यानी, यानी कंफर्ट को, यानी आराम को खराब करने वाली है। और इस तरीके के जो Chassis Layout होते हैं जनरली क्या होते हैं, सबसे पुराने हैं और अभी भी आपको किसमें देखने को यूज मिलेगा, इनको हैवी कमर्शियल व्हीकल्स में अभी भी इनका यूज किया जाता है। चलिएगा नेक्स्ट हम बात करते हैं front engine front wheel chassis drive. इसको क्या बोलेंगे, F E F D, F E F D, ठीक है, F E F D, front engine front wheel drive. अगर मैं बात करता हूं केवल डिफरेंस किस चीज का आएगा कि जो ट्रांसमिशन सिस्टम आपको चाहिए था जो तामझाम आपको चाहिए था इंजन से पावर को पीछे तक पहुंचाने के लिए, उसकी क्या आ जाती है, उसकी जरूरत नहीं पड़ती है। और आपके जो चेसिस की जो डिजाइन है, जो लेआउट है, वो क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। अगर इंजन को बात करूं बेनिफिट की, तो यहां पर अगेन नेचुरली और इफेक्टिव कूलिंग आपको देखने को मिलती है, क्योंकि इंजन आपका आगे की साइड में है। ड्राइवर जो है वो नॉइज को फील कर सकता है और जो पैसेंजर स्पेस है उसको क्या किया जा सकता है, इफेक्टिवली मैनेज किया जा सकता है। ठीक है, अगर मैं बात करता हूं, दोनों सीन को आप देख सकते हैं कि यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर इंजन आगे है, यहां पर इंजन से पावर आप पीछे तक लेकर जा रहे हैं, तो उसके लिए आपको चेसिस की डिजाइन अलग चाहिए होगी। और यहां पर आप देख सकते हो इंजन भी आगे है और पावर भी आगे वाले व्हील को ही मिल रही है, यानी फ्रंट व्हील्स को ही मिल रही है। तो यहां पर आपको ये बाकी के जो तामझाम की, यानी बाकी के ट्रांसमिशन सिस्टम की जो प्रोपेलर शाफ्ट और जो पीछे तक एक्सटेंडेड होनी चाहिए थी उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो उसके हिसाब से जो चेसिस का जो लेआउट है वो क्या हो जाएगा आपका, चेंज हो जाएगा। अब अगर इन केस इस इंजन को हम अगर पीछे रख देते हैं तो क्या सीन होने वाला है, इंजन को अगर हम पीछे रखेंगे तो क्या होगा, rear engine rear wheel drive, rear engine rear wheel drive chassis layout. इससे फायदा क्या होगा, फायदा ये होगा कि जो आप इंजन को जो आगे रख के जितना आप ट्रांसमिशन सिस्टम आप लगा रहे थे पीछे तक पहुंचाने के लिए, अगर आपको पावर पीछे ही देनी है तो इंजन को ही पीछे रख दीजिए। ठीक है, तो चलिए सर हमने इंजन को भी पीछे रख दिया, पावर भी पीछे रख ली, तो इससे क्या हो गया, जो ट्रांसमिशन सिस्टम वाला जो सीन था वो क्या हो गया आपका, खत्म हो गया, जरूरत नहीं पड़ी उसकी। तो उसके लिए आप, लेकिन उसके डिसबेनिफिट क्या हुए कि अब आपको क्या करना पड़ेगा, इंजन अगर आपका पीछे है तो इफेक्टिव कूलिंग सिस्टम की क्या होगी, जरूरत होगी, क्योंकि जो नेचुरली जो एयर के ब्लो होने से, बहने से हो रही थी वो नहीं होगी। और जब ड्राइवर जब आपका गियर शिफ्ट करेगा तो वो खुद नॉइज का एक्सपीरियंस नहीं कर पाएगा, जो पीछे यात्रीगण बैठे होंगे उनको क्या सुनाई देने वाली है, नॉइज एक्सपीरियंस होने वाली है। तो जिन बसों में भी आपने देखा होगा कि अगर इंजन पीछे है तो वहां पीछे बैठने पर आपके जो पैसेंजर होते हैं उनको क्या फील होता है, डिस्कम्फर्ट फील होता है। ठीक है, और ये जनरली किसके यूज लिए होते हैं, स्लो स्पीड के लिए यूज होते हैं। कौन से, rear engine rear wheel drive. ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे किसके बारे में, ऑल व्हील ड्राइव के बारे में, Chassis Layout के बारे में, जिसको हम क्या बोलेंगे, F W D, four wheel drive. ठीक है, यहां पर क्या होगा, क्योंकि जो पावर है वो चारों व्हील्स पर ट्रांसफर होने वाली है। ठीक है, इसकी वजह से जो चेसिस का जो कंस्ट्रक्शन है, जो लेआउट है, वो भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। और अल्टीमेटली चेसिस की क्या होगी, कॉस्टिंग बढ़ेगी। कॉस्टिंग क्यों बढ़ेगी, क्योंकि जब आप जब आप चारों व्हील्स पर पावर दोगे तो यहां पर आपको एक एक्स्ट्रा पार्ट भी आपको यूज करना पड़ेगा, जिसको बोला जाता है ट्रांसफर बॉक्स, जो केवल फोर व्हील ड्राइव में ही यूज होता है, जिसका काम होता है कि पावर को फ्रंट साइड में और रियर साइड में क्या करना, डिस्ट्रीब्यूट करना। किसका, ट्रांसफर बॉक्स का, जिसके बारे में हमने लास्ट लेक्चर के अंदर भी कुछ इंफॉर्मेशन के बारे में बात की थी, ठीक है। तो यहां से इसका फायदा क्या होगा कि चारों व्हील्स पर पावर ट्रांसफर होगी, चेसिस की कॉस्टिंग बढ़ेगी, और जब चारों व्हील्स पर ट्रांसफर होगी पावर तो हम इसको ऑफ रोड कंडीशन में भी वर्क कर सकते हैं। तो इस तरीके से आज की कहानी में हमने अभी तक चेसिस के बारे में समझा कि सर चेसिस क्या होता है, उसके डिफरेंट क्लासिफिकेशन को देखा इंजन की लोकेशन के आधार पर। इंजन की लोकेशन के आधार पर हमने देखा तीन तरीके से हमने बात की, conventional, semi forward and forward. किसके रेस्पेक्ट में, कि वो ड्राइवर के केबिन के रेस्पेक्ट में इंजन कहां रखा हुआ है। अगर कंप्लीटली बाहर है कन्वेंशनल, थोड़ा ड्राइवर केबिन के अंदर है सेमी फॉरवर्ड, और कंप्लीटली अंदर है तो वो कहलाता है आपका फॉरवर्ड, यानी जो ड्राइवर की जो सीट है वो फ्रंट एक्सल के ऊपर है। किसके क्या बेनिफिट है, किसके क्या आ, किसके क्या नुकसान है, उन सब के बारे में हमने बात की। फिर हमने बात की कि इंजन से जो पावर जा रही है उसके बेसिस पर भी चेसिस के लेआउट क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। Front engine, front front engine rear wheel drive chassis, front engine front wheel drive chassis, front और आपका rear engine rear wheel drive chassis, all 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 wheel drive chassis, इन सब के बारे में हमने बात की। अगर आप इंजन को मिड में भी रख देते हो तो वो मिड कंडीशन के अकॉर्डिंग चेसिस का भी क्या होता है, डिफरेंट क्लासिफिकेशन होता है। अब इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि इसके कंस्ट्रक्शन किस तरीके से होता है और इसके साथ कुछ और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए this is Manish Jindal signing off, thank you, good luck.